मेष राशि वालों का आज का दिन यानी कि 27 फरवरी 2021 का दिन कैसा बीतेगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ 27 फरवरी 2021 के पंचांग के बारे में। आज तिथि है पूर्णिमा, नक्षत्र है मघा, पक्ष है शुक्ल पक्ष, दिन है शनिवार। आज के दिन सूर्य उदय का समय है छः बज के अड़तालीस मिनट में, सूर्य अस्त का समय है छः बज के उन्नीस मिनट में। ऋतु है वसंत। आज का दिन काल है ग्यारह घंटे तीस मिनट अट्ठाईस सेकंड का। महीना है माघ। आज के दिन शुभ समय शुरू होता है बारह बज के ग्यारह मिनट पीएम से बारह बज के पचपन मिनट पीएम तक। अशुभ काल शुरू होता है छः बज के अड़तालीस मिनट एएम से आठ बज के इक्कीस मिनट एएम तक। राहु काल शुरू होता है नौ बज के इकतालीस मिनट एएम से ग्यारह बज के सात मिनट एएम तक। दिशा शूल है पूरब दिशा की ओर। तो ये था आज का पंचांग। इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग एवं भाग्यशाली अंक है तो आप उसे भी देखें, ताकि आने वाले समय में आपके जीवन में कहीं कोई परेशानी नहीं हो। मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके सेहत के बारे में, आपके स्वास्थ्य के बारे में। मित्रों, आप में से जो भी जातक आने वाले समय से पहले बीमार थे, जिन लोगों के सेहत में कहीं कोई परेशानी, कहीं कोई समस्या था, तो आने वाले समय में उस परेशानी को आपको ख़त्म करना चाहिए। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके धन संपत्ति, आपके आर्थिक जीवन की बात करें तो पैसों के दृष्टिकोण से आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा।
आने वाले समय से पहले यदि आपके जीवन में पैसों के कारण कहीं कोई परेशानी, कहीं कोई समस्या था तो उस परेशानी का अंत अवश्य होगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके घर परिवार, आपके पारिवारिक जीवन की बात करें तो घर परिवार के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य रहेगा, न ज़्यादा बेहतर न ज़्यादा खराब। मित्रों, आने वाले समय में अपने घर वालों की आवश्यकताओं को, अपने घर वालों की ज़रूरतों को आपको पूरा करना चाहिए, क्योंकि आपके घर परिवार के लिए यह बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी एवं आवश्यक है। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से आपका आने वाला समय सामान्य से बहुत ज़्यादा नीचे है। तो आने वाले समय में अपने प्रेम संबंध के मामलों में आपको सावधानी बरतनी चाहिए। तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय में आपके लिए अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग एवं भाग्यशाली अंक क्या है। मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए कच्ची साबुत हल्दी आपको जल में प्रवाहित करना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं, कच्ची साबुत हल्दी को यदि आप जल में बहाते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए भाग्यशाली रंग है भूरा एवं सलेटी। आपके लिए भाग्यशाली अंक है चार यानी कि फोर। तो यही था आपके आने वाले समय का राशिफल। तो आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे जय शनिदेव कमेंट कर दें। इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।